किसी टीचर से पढ़ाई करने के लिए आपने स्टूडेंस की इत्मी भीड देखी है अगर टीचर के पढ़ाने का तरीका ही अनोखा हो तो ये सपना नहीं हकीकत कहलाएगा नाम खांसर बड़ा मुश्किल है उस सक्स को गिराना जिसे ठोकरों ने चलना सिखाया है शौक बच्पन से ही सवाल पूछने का था और आज लाखों के सवालों के जवाब देते हैं वो भी बहुत कम फीस में क्योंकि लक्ष है लोगों को काबिल बनाने का ना कि उनको पढ़ा कर उनसे पैसे कमाने का लड़कों के अंदर एनर्जी है वो सीखना चाहते हैं लेकिन उनको एक सही मार दर्शन की जरूवत होती है उनको अपनी भासा में सीखना है मेरा मकसद यही रहा कि लड़के जब मेरे क्लास में आए तो वो यह सोच करना आए कि हम पढ़ने आ जा रहे है कि जिस तरह मूवी देखके आते हैं याद हो जाता है उस तरह जीवन वर याद हो जाता है रतिया में उतारने के लिए इस पेंटिंग टेंटिंग का कोई जरूवत नहीं पड़ेगा तब वहाँ पे लाइट जलाना पड़ता है धुक धुक हुआ लाइट चाहते तो सिक्षा को अपनी कमाई का जरिया बनाकर करोणों रुपय कमा सकते थें ऐशो आराम की जिंदगी जी सकते थें पर इन्होंने जो रास्ता चुना वो मुश्किल जरूर है पर वो मुश्किल रास्ते ही अक्सर इंसान को काम्याबी की ओर ले जाते हैं जो लोग हमें करोड रुपय में खरीद सकते हैं तो फिर वो कहीं न कहीं स्टूडेंट से फीस लेगें और मेरा मकसद यही है कि समाज के अंतिम पीड़ी को हम सिख्छा दे सके जिसे तकिया खरीदने के पैसा नहीं हो अपना हाथ मोड़ कर तकिया लगाता है तो उसे हम कैसे पढ़ा सकते हैं कि जब हमें कोई अगर एक करोड में खरीदेगा तो वो इस्टूडेंट से लेगा इसलिए हम कम से कम में हम सिख्छा देना चाते हैं ताकि वो लोग जागरूप हो सके एक अच्छे स्टूडेंट के पीछे सिर्फ एक टीचर का हाथ नहीं होता क्योंकि जिम्मेदारी उनकी भी है जिनकी उंगलियां पकड़ कर हमने चलना सीखा है खांसर जैसे लोग है जिन्होंने गरीबी को बहुत करीब से देखा इसलिए गरीबी को हराने का सबसे बड़ा हत्यार अपना लिया यानि सेक्षा और अब उसी हत्यार से वो तयार करना चाहते हैं एक ऐसा भारत जो पढ़ने के लिए नहीं बलकि समझने के लिए पढ़ना चाहता है सिखाने के साथ साथ खुद सीखना भी चाहता है ऐसे ही लोगों को मैं आरजे प्रवीन करता हूं सलाम and wishing them all a very happy Teachers Day